Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. Dear, आज का टॉपिक है थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच की खिचड़ी। तो चलिए देखते हैं, काफ़ी टाइम से हमने नहीं देखा है कि थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच की खिचड़ी क्या है, क्या चल रहा है इन दोनों के बीच में। तो डियर, आज हम पूरा जानने की कोशिश करेंगे कि इन लोगों के लाइफ में हो क्या रहा है। सब चीज़ों के बारे में देखेंगे कि थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के क्या है, क्या प्लानिंग चल रही है, क्या सोच रहे हैं, किस तरह का है। और अगर आपको लगता है कि आपके पार्टनर जो हैं इस थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं, आपको लगता है कि आपके पार्टनर थर्ड पार्टी सिचुएशन में जा चुके हैं या आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ में रह रहे हैं, थर्ड पार्टी कोई फैमिली हो सकती है, थर्ड पार्टी कोई एक्स हो सकती है, कोई रोमांटिक पार्टनर हो सकता है। तो डियर, आप अपनी सिचुएशन के हिसाब से मैच कर लीजिए, कोई जॉब वर्क भी हो सकता है। तो हमारा देखने का मकसद यह है कि इस थर्ड पार्टी के साथ में पार्टनर की क्या Khichdi Pak रही है। ओके, तो प्लीज यूनिवर्स गाइड करें कि थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच का क्या है। चलिए, यहाँ पर द फूल की एनर्जी आई है dear, the fool. Next card जो है यहाँ पर सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। डियर, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर जिस भी तरह से हो सकता है, यहाँ पर एनर्जी ही ऐसी बता रही है कि आपके पार्टनर ने कुछ बेवकूफ़ियाँ ऐसी कर ली है जहाँ पर उनको पीछे जाना है ना, बैक स्टेप लेना बहुत मुश्किल हो रहा है। और यहाँ पर ये महसूस हो रहा है कि आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं इस चीज़ का रिग्रेट है। देखिए वही चीज़ निकली, इस चीज़ का बहुत ज़्यादा रिग्रेट है कि उनसे गलती हो गई है, कुछ गलत बेवकूफ़ियों वाले काम उन्होंने ऐसे कुछ कर लिए हैं। ये देखिए, ये बंदा जो है एक अपनी ही धुन में चला जा रहा है, तो यही आपके पार्टनर ने किया है और इस किए का उन्हें बहुत कुछ भुगतना पड़ रहा है। यहाँ पर देखिए, ये इनकी लाइफ जो है बहुत ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन से गुजर रही है, बहुत ज़्यादा तकलीफ। ओ माय गॉड, यहाँ पर ये कार्ड बता रहा है कि बहुत ही बंधा हुआ फील कर रहे हैं, उनको ये एहसास हो रहा है कि उलझने उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा हो गई है, उनकी लाइफ उलझ रही है, जितना वो सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं उससे ज़्यादा तो उलझते चले जा रहे हैं। यहाँ पर आपका प्रपोजल, आपका love, आपका रिलेशन जो भी कुछ था, कहीं ना कहीं इस पार्टनर ने उसे एक्सेप्ट नहीं किया, उस चीज़ को समझा नहीं, उस चीज़ के बारे में भी ये बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोचने समझने वाली क्षमता दिख रही है आपके पार्टनर की। और डियर, यहाँ पर आपके पार्टनर जो हैं, कोई तो ऐसी चीज़ यहाँ पर होने वाली है, फाइट वाली सिचुएशन हो सकती है, एक्शन लेने वाली सिचुएशन हो सकती है, स्पाई करने वाली, तो वो एनर्जी यहाँ पर दिख रही है। किसी तरह की प्लानिंग कर रही है ये थर्ड पार्टी, किसी तरह की प्लानिंग। देखिए यहाँ पर कोई तो शादी कर चुका है इस थर्ड पार्टी से या फिर करने वाला है, किसी का पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी से शादी करने के बारे में कुछ प्लानिंग कर रहा है, कुछ लोगों के लिए रेजोनेट हो सकता है कि ये पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी से शादी कर चुका है या करने वाले हैं। तो ये चीज आपको पता चल जाएगी कि ये पार्टनर कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी के साथ में शादी कर रहे हैं और वजह किसी का बहुत ज्यादा कंट्रोलिंग एनर्जी है। हो सकता है कि आपके पार्टनर जो हैं उनके फैमिली से, उनके फादर हो सकते हैं, बड़े भैया हो सकते हैं, कोई तो हो सकता है। तो उसका यहाँ पर बहुत ज्यादा ऐसा दिख रहा है इन्फ्लुएंस कि वो कंट्रोलिंग एनर्जी के कारण आपके पार्टनर जो हैं वो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपको बिना बताए कोई डिसीजन लेने वाले हैं। तो कुछ लोगों की एनर्जी इस तरह की आई है कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी की तरफ डिसीजन लेते हुए दिख रहे हैं, किसी ना किसी तरह की कोई प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं आपके पार्टनर भी, और थर्ड पार्टी की तो चल ही रही है प्लानिंग। यहाँ पर किसी तरह का कोई तो नेगेटिविटी आती हुई दिख रही है। ये देखिए, पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में एक ऐसे सिचुएशन आ गई है, दो राहें आ गए हैं। एक तरफ मान लीजिए पार्टनर जा रहे हैं तो एक तरफ थर्ड पार्टी जा रही है, तो वो वाली सिचुएशन दिख रही है। बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, रातों को सोना नहीं है, नींद आ नहीं रही है। देखिए यहाँ से है क्वीन ऑफ सोर्ड्स, ओके, तो ये एनर्जी दिख रही है डियर क्वीन ऑफ सोर्ड्स। और बॉटम की एनर्जी की बात करी जाए तो डियर बॉटम की एनर्जी से हाई प्रीस्टेस है। High priestess means major arcana की एनर्जी आई है, कुछ ना कुछ तो हिडन है। मेजर अरकाना ये बता रहा है कि कुछ ना कुछ तो हिडन है इस रिश्ते में। इस थर्ड पार्टी ने कुछ, अ, हाइड करके रखा है या फिर आपके पार्टनर हाइड करके रखे हैं। यहाँ पर कार्ड्स बता रहे हैं हाइड क्या करके रखा है, दोनों ही अपनी बातें अपने अपने दिल में रख रहे हैं। हो सकता है इस थर्ड पार्टी की लाइफ में पार्टनर से खुशियां नहीं मिल रही है और पार्टनर को इस थर्ड पार्टी के साथ में हैप्पीनेस फील बिल्कुल नहीं हो रही है। पार्टनर अभी फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी में है, बिल्कुल खुश नहीं है, बहुत सैड फील कर रहे हैं, बहुत ज्यादा सैड एनर्जी दिख रही है। और वजह जो है, वजह जो है सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन है। तो कुछ ऐसा देखिए, जब तक क्या होता है लाइफ में, जब तक ऐसी कोई सिचुएशन नहीं आती कि सामने वाले के लाइफ में कोई और इन्वॉल्व नहीं होता है, तब तक इंसान के पास ऑप्शन वाली कोई लाइन नहीं होती है। यहाँ पर थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर की जिंदगी में कोई तो ऑप्शन वाली ऐसी लाइन आ चुकी है जहाँ पर ये, अ, न्यू शुरुआत करने के बारे में सोच रहे हैं, जहाँ पर एक नई शुरुआत, न्यू बिगनिंग के बारे में सोचा जा रहा है। तो न्यू बिगनिंग, और देखिए आप ये कार्ड्स क्या बता रहे हैं, यहाँ पर लव मैरिज से रिलेटेड बात हो रही है। तो अगर ये थर्ड पार्टी डियर फैमिली है तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर आपके पार्टनर उन ऑप्शनों से निकलने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे, उन ऑप्शनों को हटाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और डियर ये पार्टनर एक प्रपोजल को, एक ऑफर को लेकर आपकी तरफ आएँगे, क्योंकि उनको कहीं ना कहीं लव मैरिज करना है। तो यहाँ पर कुछ लोगों के लिए लव मैरिज हो सकती है, कुछ लोगों के लिए अरेंज मैरिज हो सकती है, पर डियर पार्टनर का डिसीजन ही सबसे ज्यादा दिख रहा है शादी को लेकर। और ये पुराने पास्ट की चीजों को एंडिंग करना चाहते हैं, किसी तरह का कोई ऐसा, अ, सिचुएशन क्रिएट करना चाहते हैं जहाँ पर ये जो थर्ड पार्टी के साथ में आपके पार्टनर फंसे हुए हैं।
एंडिंग करना चाहते हैं, एक न्यू बिगनिंग, एक न्यू शुरुआत चाहते हैं, वो वाली एनर्जी दिख रही है डियर। साइन की बात करी जाए तो साइन आपको मैं बताऊं यहाँ पर जेमिनाई जो है वो बहुत हैवी है और dear Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, ठीक है। तो ये एनर्जी हमारे पास में दिख रही है। बात करी जाए पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में तो डियर कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है। एक तरफ तो आपके पार्टनर आपके साथ में रिलेशन में आगे बढ़ना चाहते हैं और इस थर्ड पार्टी को मनाना चाहते हैं, किसी ना किसी तरह से इस थर्ड पार्टी की जो एनर्जी है, जो भी इस थर्ड पार्टी की सोच है, आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को चेंज करना चाहते हैं, इस थर्ड पार्टी की एनर्जी को चेंज करना चाहते हैं। अगर ये एग्री नहीं है आपकी शादी के लिए, आपके रिलेशन के लिए, तो यहाँ पर ये अपने घर वालों को मनाना चाहते हैं। किसी तरह से ये थर्ड पार्टी जो है ना, उनके लिए ये काम करना चाहते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बहुत ज़्यादा ऐसा माहौल है इनके घर का जहां बहुत कंट्रोल चलता है। हो सकता है कि जो मदर है वो बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग है या फादर जो है वो बहुत कंट्रोलिंग है, तो बहुत ज़्यादा वैसी एनर्जी मिल रही है। हो सकता है कि पारंपरिक लोग हों, घर वाले जो हैं इस तरह के हैं कि कास्ट के कारण शादी नहीं हो सकती है, कल्चर अलग है, इस तरह का कुछ ड्रामा चल रहा है फैमिली के कारण। तो डियर यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये थर्ड पार्टी जो है अभी आपके पार्टनर से किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा बहस हो रही है, बहुत ज़्यादा फाइट वाली सिचुएशन चल रही है इस थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में। हो सकता है आपके पार्टनर जो हैं किसी बात को लेकर डिसीजन ले चुके हैं और ये, ये डिसीजन जो है आपके पार्टनर की तरफ से आखिरी डिसीजन है। वो चाहते हैं कि यहाँ पर आपके पार्टनर जो हैं सीधे तरीके से कहीं ना कहीं ये चाह रहे हैं कि ये जो छुप छुप के आपसे मिलते हैं, जो आपके बारे में इनके दिल में चलता रहता है, ये ओपन अप करना चाहते हैं, सबको बताना चाहते हैं कि आपके साथ में जो रिश्ता है वो एक लॉन्ग टर्म के लिए चाहते हैं। ये पार्टनर उस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उस रिश्ते की एक नई शुरुआत चाहते हैं। ये ऐसे लोगों की नज़रों से बच बच कर या बचा कर उस रिश्ते को आगे लाना नहीं चाह रहे हैं। वो चाहते हैं कि सबके सामने आए, रिश्ता आए तो शादी तक पहुंचे, एक नई शुरुआत, एक न्यू बिगनिंग तक पहुंचे। तो यहाँ पर आपके पार्टनर इस वाली सिचुएशन में दिख रहे हैं इस थर्ड पार्टी के साथ में। कुछ लोगों की बात करी जाए तो ये थर्ड पार्टी जो है एक्स गर्लफ्रेंड रोमांटिक पार्टनर है। तो डियर बात करी जाए यहाँ पर किसी तरह की कोई डार्क एनर्जीज का यूज बहुत ज्यादा दिख रहा है, बहुत ज्यादा यूज दिख रहा है और इस यूज के कारण आपके पार्टनर जिस भी थर्ड पार्टी का जो ईगो है, थर्ड पार्टी की जो आदत है, यूं समझ लीजिए थर्ड पार्टी की हर एक बात आपके पार्टनर को सही लगती है। हालांकि उनका दिल उस चीज को गवारा नहीं करता है कि उनको उस थर्ड पार्टी के साथ में रहना है, पर ये डार्क एनर्जीज, ये नेगेटिविटी जो है आपके पार्टनर को इस कदर घेरी हुई है कि वो चाहकर भी उस सिचुएशन से नहीं निकल पा रहे हैं, उस सिचुएशन से मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं। चाहते हैं, देखिए मूव ऑन की कितनी ज्यादा वो दिख रही है, पेनफुल सिचुएशन है, बंदा चल देना चाहता है, वहां से निकल देना चाहता है, पर क्या करे, सिचुएशन हाथ में आ ही नहीं रही है। देखिए यहाँ पर कुछ ऐसा भी लग रहा है कि ये जो थर्ड पार्टी है आपके पार्टनर के लाइफ में कुछ ऐसे सिचुएशन, कुछ ऐसे प्लान कर रही है जिससे आपके पार्टनर जो हैं आपको कहीं ना कहीं इग्नोर करने लगे, आपको ऐसा करें कि आपसे वो दूरियां कर लें। तो यहाँ पर ये चीज दिख रही है। देखिए कुछ लोगों के लिए तो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर को ये थर्ड पार्टी बाहर ले जा चुकी है। हो सकता है जिस देश में आप रह रहे हो, जिस सिटी में आप रह रहे हो, वहां से कोसों दूर इसने ले जा चुकी है और नंबर भी चेंज करा दिया है। हो सकता है कोई फोन कॉल्स आप ना करो, आपके पार्टनर फोन कॉल्स ना करे। तो यहाँ पर किसी तरह की ऐसा दिमाग, ऐसी सिचुएशन क्रिएट करी गई है इस थर्ड पार्टी की तरफ से कि इस थर्ड पार्टी के कारण आपके पार्टनर जो हैं काफी हद तक डियर इस थर्ड पार्टी के कंट्रोल में दिख रहे हैं। बहुत ज्यादा मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पार्टनर जो है थर्ड पार्टी के कंट्रोल में इस कदर हैं कि ये थर्ड पार्टी जो है वो काफी हद तक आपके पार्टनर को अपनी तरफ करना चाहती है, आपके पार्टनर से काम लेना चाहती है किसी तरह का। डियर यहाँ पर ये इसलिए भी हो रहा है, शायद ये थर्ड पार्टी जो है, यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये थर्ड पार्टी जो है इसका कंट्रोल इस कदर है आपके पार्टनर के ऊपर। कहीं कहीं तो यूं दिख रहा है कि कुछ लोगों के पार्टनर के ऊपर इस थर्ड पार्टी ने इस कदर कंट्रोल करा है कि वो आपकी बात ही नहीं सुनते होंगे। आप चाहे कितना भी कुछ कह लो, ये वाली सिचुएशन दिख रही है कि आप चाहे कुछ भी कह लो पर वो पार्टनर बिल्कुल भी नहीं सुनेंगे आपकी, आपकी सही बात को भी वो गलत बोलेंगे, लेकिन थर्ड पार्टी की गलत बात को भी वो कहीं ना कहीं सही बोलते हैं। तो ये सिचुएशन दिख रही है। इस थर्ड पार्टी के इन्फ्लुएंस में आपके पार्टनर ने आकर आपको बहुत हर्ट किया है, आपको जो हर्ट किया है ना वो तो किया ही है, ये सारी सिचुएशन तो इन्होंने करी है, पर अब यहाँ पे ये दिख रहा है कि ये पार्टनर के साथ में वही थर्ड पार्टी रिपीट कर रही है। एक ऐसा रिपीट रिपीट वाला चीज दिख रही है कि ये पार्टनर की लाइफ जो है उसमें थर्ड पार्टी ने शायद किसी तरह की कोई हिडन फीलिंग्स रखी है। देखिए कार्ड्स, यहाँ पर ये थर्ड पार्टी है, यहाँ पर कुछ बातें जो हैं हिडन रखी गई है और डियर इस हिडन रखने की वजह से इन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं ये ऐसी सिचुएशन आ गई है जहां पर दिल को किसी के दुख हो रहा है। हो सकता है किसी के दिल को बहुत तकलीफ हो रही है कि ये बात मुझसे कैसे छुपा के रखी जा सकती है, कैसे मेरी लाइफ में कोई इतना, जिसको मैं इतना love करता हूँ, जिसको मैं इतना प्यार करता हूँ, जिसके लिए मैंने अपना सब कुछ छोड़ा है वो मेरे साथ में इतना हिडन फीलिंग्स में कैसा रह सकता है, कैसे। तो यहाँ पर जो कंट्रोलिंग एनर्जी है उसकी सारी चीजें कहीं ना कहीं पार्टनर के सामने दिखाई दे रही है। और डियर ये देखकर आपके पार्टनर को हर्ट हो रहा है, बहुत ज्यादा दिल जो है ब्रेकअप हो चुका है उनके दिल का। और ये दिख रहा है कि थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में कुछ लोगों का तो ब्रेकअप दिखाई दे रहा है, ठीक है। बहुत ज्यादा सैड एनर्जी है, बहुत ज्यादा, अ, उल-, रो रहे हो जैसे, बहुत उदास हो रहा है बंदा। देखिए ना किस तरह से ये पार्टनर जो है नीचे करके अपनी निगाहें और रो रहे हैं, वही वाली एनर्जी है। और डियर यहाँ पर दिख रहा है कि ये थर्ड पार्टी ने कुछ ऐसी बातें पार्टनर को बोल दी है जहां पर ये पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि उन्होंने जो भी चॉइसिंग के पीछे अपना ये कैरियर खराब करा, अपनी लाइफ खराब करी, वो सब कुछ, ये प्रपोजल जो था ये गलत था। तो यहाँ पर आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं गिल्ट हो रहा है अपनी चीजों पर, बहुत ज्यादा पछतावा हो रहा है, बहुत ज्यादा पछता रहे हैं कि इस सिचुएशन से निकल जाना ही बेटर होता, अगर मैं यहाँ हाथ ना थामता तो बहुत अच्छा होता। तो कुछ लोगों के पार्टनर की एनर्जीज ऐसी हो रही है, थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में बहुत कुछ हिडन है, बहुत कुछ चल रहा है। यहाँ पर थर्ड पार्टी की फैमिली से कोई आया है आपके पार्टनर की जिंदगी में जो बहुत कंट्रोल कर रहा है। थर्ड पार्टी तो कंट्रोल करती ही थी, हो सकता है थर्ड पार्टी के फादर हो, थर्ड पार्टी के घर में कोई ब्रदर हो, वो भी आप यूं समझ लीजिए कि आपके पार्टनर को कंट्रोल कर रहा है। और आपके पार्टनर तो कैसे हैं, मन चले हैं, उनको अपनी मर्जी करने की आदत है, अपनी मनचली करने की आदत है, है ना। तो अपनी मन की करने वाला इंसान कैसे किसी के कंट्रोल में रह सकता है। तो यहाँ से आपका मन, आपके पार्टनर का मन है कि निकल जाओ। तो यहाँ पर सिचुएशन पूरी तरह से अगर आप देखें तो एक ऐसी सिचुएशन बन चुकी है जहां पर आपके पार्टनर को निकलना बहुत जरूरी है। यहाँ ये भी दिख रहा है कि ये थर्ड पार्टी जो है इसकी फैमिली भी कहीं ना कहीं इसी की तरह है। हो सकता है कि इसकी फैमिली में कुछ मेंबर्स ऐसे हैं जो आपके पार्टनर को जानते हुए भी कि ये मैरिड पर्सन है, फिर भी शायद वो जानबूझ के एक्सेप्ट कर रहे हैं। हो सकता है उनको ऐसा लग रहा है कि फाइनेंशियली काफी स्ट्रांग है आपके पर्सन, आपके पर्सन के पास में बहुत कुछ है। तो यहाँ पर या फिर ऐसा कुछ हो सकता है कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को बहुत ज्यादा फाइनेंशियली अच्छा समझ रहे थे, इसीलिए रुके हुए हैं। हो सकता है आपके पार्टनर की ग्रोथ में इतना पैसा नहीं है, इतना लाइफ में अबेंडेंस नहीं है कि उनके पास में अच्छी चीजें आ सके। यहाँ पर दिख रहा है किसी पैसों को लेकर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम चल रही है, किसी तरह का फाइनेंशियली इशू दिख रहा है डियर इस थर्ड पार्टी के लाइफ में। और ये थर्ड पार्टी जो है पार्टनर से किसी तरह की कोई, अ, फाइट, किसी तरह के बारे में कोई बातें ऐसी कर रही है जहां पर ये पार्टनर को लग रहा है कि यहाँ से मुझे बहुत तकलीफ मिल रही है, बहुत ज्यादा। तो यहाँ पर आपके पार्टनर जो है ना इस थर्ड पार्टी के बारे में बहुत कुछ सोच रहे हैं। देखिए यहाँ पर क्या हुआ था, आपके पार्टनर ने जो लव रिलेशन था आपका, ठीक है, लव रिलेशन जो था इसमें इस थर्ड पार्टी के आ जाने से ब्रेकअप आया, बहुत सारी चीजें खराब हो गई, बहुत सारी चीजें हिडन रहने लगी, कुछ भी आपके पार्टनर ने आपसे शेयर नहीं करा, धीरे धीरे ये रिश्ता जो है एंड हो गया। ये love का जो कार्ड्स है वो तो बिल्कुल एंड हो गया। लव मैरिज की बातें, जो शादी का कमिटमेंट इन्होंने दिया था वो कहीं ना कहीं चला गया। दिल आपका भी टूट गया, आपके दिल को तकलीफ पहुँची और डियर ये पार्टनर जो थे कहीं ना कहीं इस थर्ड पार्टी की तरफ बहुत ज्यादा इम्प्रेस हो गए थे। आपके पार्टनर ने आपसे बातें हाइड रखी, आपके पार्टनर दूसरों से गाइडेंस लेते रहे और जो उनकी लाइफ में गाइडेंस दे रहे थे कहीं ना कहीं उनके गलत गाइडेंस के कारण यहाँ पर ये सिचुएशन क्रिएट हुई है। ठीक है, कुछ ऐसे लोग इन्वॉल्व हो गए थे, कुछ ऐसे आ, लोगों के आ जाने से ये थर्ड पार्टी में और आपके पार्टनर के बीच में बहुत सारी चीजें खराब हो रही थी, बहुत सारी चीजों को आपके जब से ये थर्ड पार्टी ने कुछ चीजें हिडन रखी ना, तब से हालात देखिए कैसे हो गए। पार्टनर जो है उनको लग रहा है कि कुछ ना कुछ तो प्लान करना पड़ेगा, वरना तो ऐसे तो लाइफ नहीं कटने वाली है। ये थर्ड पार्टी जो है बहुत ज्यादा स्ट्रेस दे रही है, बहुत ज्यादा उनको बर्डन दे रही है और आपके पार्टनर को लग रहा है कि हालात अभी ऐसे हैं कि उनको किसी तरह से इस मुकाम से निकलना होगा। यहाँ से निकलने वाली एनर्जी है और गाइडेंस भी ले रहे हैं, गाइडेंस लिया जा रहा है। और डियर यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा प्लानिंग चल रही है, बहुत ज़्यादा फाइट वाली सिचुएशन दिख रही है और आपके पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी की तरफ से मूव ऑन होना चाहते हैं। आपके पार्टनर जो है इस थर्ड पार्टी की सिचुएशन से निकलना चाहते हैं। ठीक है, तो ये सिचुएशन क्लियर तरीके से दिखाई दे रही है। अभी आपके पार्टनर के दिल की बात करी जाए तो इस थर्ड पार्टी के साथ में ऐसा कुछ प्लान कर रहे हैं कि उनको इस थर्ड पार्टी से जो डिसीजन चाहिए, हो सकता है कि थर्ड पार्टी को बहुत कुछ दे दिया है आपके पार्टनर ने, या थर्ड पार्टी ने अपने फैमिली वालों को दे दिया है आपके पार्टनर की चीजों को, तो यहाँ वेट कर रहे हैं आपके पार्टनर, इंतजार कर रहे हैं कि ये थर्ड पार्टी वो सारी प्रॉपर्टीज जो है, जो भी आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी को दिया है वो थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर को वापस दे दे। पर डियर ऐसा नहीं हो पा रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये थर्ड पार्टी जो है वो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को देना ही नहीं चाहती है। वो क्या करना चाहती है, उसको लग रहा है कि अगर आपके पार्टनर को वो कुछ अलग जाने देती है या कहीं जाने देती है अपनी जिंदगी से तो उसको बहुत कुछ देना पड़ेगा, बहुत कुछ यहाँ पर आपके पार्टनर से शेयर करना पड़ेगा। तो वो वाली एनर्जी दिख रही है कि ये थर्ड पार्टी नहीं चाहती है कि यहाँ पर किसी तरह का कोई शेयरिंग करी जाए। आपके पार्टनर को वो एक फूटी कौड़ी नहीं देना चाहती है, सब कुछ पार्टनर का है, सब कुछ पार्टनर की चीजों का, पर ये नहीं देना चाहती है। हो सकता है इसके फैमिली जो मेंबर्स हैं वो लोग कह रहे हैं कि मत दो, यहाँ किसी भी तरह की हेल्प वो third party बाहर वाले से ले रही है या फिर कोई फैमिली मेंबर से ले रही है। ऑप्शन है इस थर्ड पार्टी की जिंदगी में, कुछ लोग ऐसे इन्वॉल्व हैं जहां पर ये थर्ड पार्टी उनकी हेल्प लेकर किसी ना किसी तरह से डियर ये थर्ड पार्टी क्या करती है, आपके पार्टनर को कंट्रोल करना चाहती है, उन लोगों की भी हेल्प ले रही है और ये इसलिए कंट्रोल कर रही है कि आपके पार्टनर अगर इससे अपना कुछ अधिकार मांगते हैं, अपनी चीजें मांगते हैं तो वो ना मांग पाए। यहाँ पर उनको स्पाई भी करती है ये थर्ड पार्टी। तो बहुत घमासान युद्ध की तरह इनका माहौल हो रहा है। और बात करी जाए तो डियर यहाँ पर ऐसा दिख रहा है, इतना कंट्रोलिंग एनर्जी को देखकर पार्टनर जो है बहुत गुस्सा हो रहे हैं, लाल पीले हो रहे हैं, पार्टनर को बहुत गुस्सा आ रहा है। एक तो क्या हो रहा है, आपकी एनर्जीज जो है वो कहीं ना कहीं इफेक्ट डाल रही है। हो सकता है कि आप जो हैं किसी तरह से कोई प्रेयर, किसी तरह का कोई स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट हो रहे हैं जहां से शायद ये एनर्जी जो है सीधा इफेक्ट कर रही है आपके पार्टनर को। और डियर इस पार्टनर के साथ में भले ही आपका संबंध हो या ना हो, पर डियर जो भी इस पार्टनर ने आपके साथ में किया है वो कहीं ना कहीं इस पार्टनर के सामने आ रहा है। तो ये थर्ड पार्टी जो है इसका किया जो है इसको मिलेगा। आपके पार्टनर को भी अब थोड़ा सा इस थर्ड पार्टी से हटने का मन करने लगा है, इंटरेस्ट जो था वो नहीं है आपके पार्टनर को। ये टावर एक बार ऐसा हुआ है शायद इस थर्ड पार्टी ने कहीं ना कहीं कोई शादी, कोई रिश्ते को लेकर खराबी करी है। हो सकता है कि आपके पार्टनर से कुछ ऐसी बातें कर ली है इस थर्ड पार्टी ने जो बिल्कुल भी आपके पार्टनर को पसंद नहीं थी। हो सकता है कि आपके पार्टनर का स्टेटस उस तरह का नहीं हो, पर थर्ड पार्टी ने लो कैटेगरी वाली बातें कर कर आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं उदास कर दिया है। तो वो जो बातें इस थर्ड पार्टी ने की है ना, उससे आपके पार्टनर को बहुत ठेस पहुंची है, बहुत ज्यादा यहाँ पर हर्ट हुए हैं आपके पार्टनर। और ये टावर मोमेंट जो आया है, जो फाइट हुई है, उसको भूल नहीं पा रहे हैं। यहाँ पर एक डिसीजन ले चुके हैं, पर ये बता नहीं रहे हैं थर्ड पार्टी को। डिसीजन यहाँ पर काफी लोगों के पार्टनर ले चुके हैं कि उनको इस पेनफुल सिचुएशन से निकलना है। भले ही वो आपकी तरफ नहीं आ रहे हैं, भले ही वो आपकी तरफ मूव नहीं कर रहे हैं, पर उनको अभी फिलहाल यहाँ से मूव ऑन करना है, यहाँ से निकलना है। चाहे उसके लिए फिर ये किसी भी तरह के थर्ड पार्टी के सारे षड्यंत्र इन्होंने देखे हैं कि ये थर्ड पार्टी किस तरह के माइंड गेम खेलती है, किस तरह की ब्लेमिंग गेम इस थर्ड पार्टी ने खेल रखे हैं। आपके पार्टनर को सब कुछ पता है और ये जानते हुए ये पार्टनर जो है कहीं ना कहीं यहाँ से निकलना चाहते हैं, मूव ऑन होना चाहते हैं सिचुएशन से। हो सकता है कि आपके पार्टनर के लाइफ में सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है पैसों से रिलेटेड है और डियर इस पैसे के लिए ही इन्होंने शायद इस थर्ड पार्टी का हाथ थामा था। यहाँ ये दिख रहा है कि ये थर्ड पार्टी समझ चुकी है कि आपके पार्टनर की सबसे बड़ी जरूरत पैसा है और अगर वो थर्ड पार्टी उनको पैसा नहीं देगी तो ये पार्टनर कहीं नहीं जाएगा, बंधा का बंधा रहेगा। तो यहाँ पर ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर की सारी नस नस से वाकिफ है कि किस तरह से वो आपके पार्टनर को कंट्रोल कर सकती है, किस तरह से आपके पार्टनर को वो अपनी मुट्ठी में कर सकती है। तो यहाँ पर ये टावर मोमेंट यही बता रहा है कि ये थर्ड पार्टी जो है बहुत सारा टावर आपके पार्टनर की जिंदगी में लेकर आ चुकी है और ला रही है।
बहुत ज़्यादा दिख रहा है कि नेगेटिव नेगेटिव बातों में आपके पार्टनर घिर रहे हैं। दो राह इनकी ज़िंदगी में आ गया है, एक ऐसा रास्ता आ चुका है जहां से पार्टनर जो हैं वहां से पीछे नहीं आ सकते हैं और आगे बढ़ नहीं सकते हैं, क्योंकि आगे बढ़ते हैं तो ये थर्ड पार्टी का झूठ, फरेब और चालबाजी, माइंड गेम ये नजर आ रहा है, और पीछे आते हैं तो डियर आप दूर निकल चुके हैं, आप इनकी ज़िंदगी से बहुत दूर निकल चुके हैं। आपके बिना ये पार्टनर को अब कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है। गलती तो होती है इंसान से, पर डियर अभी आपके पार्टनर दुखी हैं, रिग्रेट फील कर रहे हैं, तकलीफों के बारे में सोच रहे हैं, कैसे किस समय इस सिचुएशन से बाहर निकला जाए। थर्ड पार्टी की बात करी जाए तो थर्ड पार्टी जो है एक ऐसे जाल में अपने आप को फंसा रही है। हो सकता है कि उसकी ज़िंदगी में कुछ ऑप्शन है और उन ऑप्शनों के सामने ये ऐसा प्रेजेंट करना चाहती है कि जैसे उसको एक बहुत सारी चीजें चाहिए, बहुत सारी, इससे दिल नहीं भर रहा। जो आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी को दिया ना, इन सब चीजों से उसका दिल नहीं भर रहा है, तो उसे और अच्छा चाहिए। तो यहाँ पर बहुत अच्छी चीजों की डिमांड करी जा रही है इस थर्ड पार्टी की तरफ से, बहुत अच्छा चीजों को देखा जा रहा है। तो डियर यहाँ पर थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में बहुत सारी चीजें ऐसी चल रही है, सिचुएशन चल रही है। हो सकता है कि थर्ड पार्टी जो है आपके पार्टनर के प्रपोजल को ठुकराने वाली है। काफी लोगों को ये गुड न्यूज मिलने वाली है कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को किसी तरह का कोई प्रपोजल, किसी तरह का कोई ऑफर या कमिटमेंट दे सकते हैं। पर डियर इस थर्ड पार्टी की तरफ से थ्री ऑफ सोर्ड्स मिलने वाला है। हो सकता है कि पार्टनर जब थर्ड पार्टी को कोई प्रपोजल दे तो ये थर्ड पार्टी की चॉइस जो है वो चेंज हो जाए। तो ये वाली एनर्जी दिख रही है कि बहुत ज़्यादा आजकल चेंजिंग एनर्जी बहुत जल्द जल्द हो रही है। आपके पार्टनर जो है वो भी कहीं ना कहीं इस थर्ड पार्टी की एनर्जी में बह गए, किसी तरह का कोई डार्क एनर्जीज थी। तो यहाँ पर आपको डियर गाइडेंस के तौर पे मैं यही कहूंगी कि आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर मैनिफेस्ट करना है, न्यू बिगनिंग के बारे में सोचना है। अगर आप चाहते हैं कि आपका पार्टनर जो है आपकी ज़िंदगी में आए तो यहाँ पर लेकिन आने का हालात नहीं दिख रहे हैं। यहाँ पर ईगो में बैठे हुए हैं कुछ लोगों के पार्टनर, कुछ लोगों के पार्टनर दूसरों के ईगो से दबे हुए हैं और कुछ लोगों के पार्टनर जो हैं वो काफी हद तक यूं दिख रहा है स्पाई भी कर रहे हैं, आप पर नजर भी रखें पर वापस नहीं आ सकते ना, दूर निकल चुके हैं, आप दूर निकल चुके हैं या वो पार्टनर दूर निकल चुके हैं, पर याद आपके उनके दिल से नहीं जा पा रही है, प्यार आपको करते हैं, वो चीजें यहाँ पर क्लियर तरीके से दिख रही है। ओके डियर, तो वीडियो जो है रेजोनेट करा हो तो लाइक कर दीजिएगा, कुछ अच्छा लगा है, कोई गाइडेंस मिला है तो डियर वीडियो को लाइक एंड शेयर, और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू दिल से डियर। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।